आंती देवी जी आज आए हैं इनको हम शाटिका के लिए ये एक मेंट अभी तो लगी नहीं आता अभी कोई नहीं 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 गुरित कुमारी का जो हम इसके पर इस देते हैं रहिए हम इसमें क्या करते हैं दोस्तों ये पंच दातु शलाका होती है जिसमें पांच दातु होती हैं स्वन, वंग, कॉपर, जिंक और लो इसको हम अपना रेड ओट कर देते हैं बिलकुल लाल करने के बाद मरीज को और इसके अंदर हम अपना जो श्याटिका का जो दर्द है उसमें एक इनको कुले की हड़ी में भी डॉक्टरों ने उपरेशन बता रखा है कि कुले की हड़ी उसमें कुला बदलवाना पलेगा उसमें भी हम इनको करेंगे एवियन की बिमारी बोलते हैं उसको ये देगे बिल्कुल लाल हो जाती है जिसमें तंबे की तरह चमकने ही लगती है जैसे लोहा गरम होने के बाद यह देगे बिल्कुल तब्त हो जाता है तो यह हम इनको दगत करेंगे और साथ में इनके गोड़ों में भी दिक्कत है वहाँ पर भी हम कुछ पॉइंट लगाएंगे कि यहां यहां लगा जाता है और ईनके एक पॉइंट यहां भी है यहां भी दौ पॉइंट है बस बस हो गया ओग्या बहुत बढ़ीया बहुत बढ़ीया बास बास हो गया हो गया कि इस पर हम ठंड़क के लिए यह लगा देते हैं अपने आप में बड़ा कूलिंग एफेक्ट देता है और दोस्तों इसके अंदर साथ में इनके यहां तो हैं यह पॉइंट यह देखिए यह हमने कपोट वर्ण क हो जाते हैं यह इनके दग दोने के पाथ में यह कपोट वर्ण के बन गया है यह पॉइंट यह दिख रहे हैं आपको कपोट वर्ण के जब हो जाते हैं तो यह पूरोन दगद होता है माताजी एक बार सीधे हो जाओ जो आपके वह कुल्ले में भी है ना उस पॉइंट पर कुछ अधिध्यार यह झाते हैं शुट लगा आपके शीधे कर लो इंप अधिधे कर लो चौड़द में पकड रखता है और यह प्ड़ा रखता है को जुनी सीधा मुझ खोल के साहाँ सांसलों नमबा यह नपय पाइंट दर्द यह ना कर आ ए ऐए एलेंट Jouri ुरे चुना विलेंट शच्ili वोटो वाउन थे बताइन सेंट पहते हैं. इस बढ़ा दाए लिए यह यह लगा देना है कि फाले हैं तंडक के लिए यह अव्या को बाधा अवाम इसको भी देखो यह अगनी करमा यह हमने यहां भी भी लगा देना है देखो ठंडक के लिए एलो विरा बस एक इनका लास्ट पॉइंट है पैरों में अब थोड़ा सा फेर गरम करेंगे इसको कट कर दो साइड जे द्वारा इसको हीट करेंगे इसकी देखिए और हम दूसरा एलो विरा ले ले लेते हैं अब इसको करश कर देते हैं बिल्कुल अच्छे जे देखिए और माता को हम पूछेंगे लास्ट में कि भी आप इनको पोरा करने के बाद कितना राम मिला अभी तो थोड़ा सा क्या होता है देखो दोस्तों स्किन के अंद कोड़ा सा फरक पड़ता है अभी मेरे पास अभी एक जवान लगा के जुन जुनु से आया था और इसको बहुत ही इमिजेट बेसिस पे इसलेस टेंडन था एसलेस टेंडन पर लगाया तो बड़ा राम आया ऐसी फ्रोजन शोल्डर के अंदर भी हमने भी लगाये थे यहां पर इनके जो है ओधरन यही दर्त यह दर्क्राइड है यह जो हो ग्याह गया होगया हो गया हो गया हो अगने कर्मा करने के बाद हम घृतकुवारी से इसको कूलिंग एफेक्ट दे देते हैं और अब जो माता को जो दर्द थी इतनी जो इनको पीडा थी उस पीडा में भी पूछेंगे भी कुछ अराम भी मिलाएगा नहीं कर लो पर आओ अराम से आओ निचे निचे आओ राम से आओ अराम से आओ अराम से आओ अराम से आओ इधर से एक बार खड़े हो राम से राम से कड़े हो और कोई दिक करने अराम से कड़े हो अब यह बताओ जो आपको जो यह दर्द था यहां कमर में इसमें कितना राम है यह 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 पताओ के उतना है या वने दिर्ण स्दधान Assaut अब दावने से बताओ करो कि कुस्तंट और उकेतना पड़ी यह घुर लग यह यहां बता रहे थे आप अब है अब है उतना दर्थ पेले थे लुक्युक्या सबस्त्ध तो पर देखा जो चलो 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 जो बिलकुँ चलो जो आपके गुटने में और उसमें जो भी दर्द था यहाँ अधिन आपको जितना दर्द था लो इसमें बताओ और फिर हम आपका वो भी करेंगे जो आपका दूसरा रख्तमोक्षन करा था पहले से कितना राम आया आपको उस चीज में पता पीटे मेरा दर दिया पता मने किस तरह मसूस होएगा एक तो मैं जिस तरह लेट हूं नहीं लेट का उठाओ जड़ तो ठीक है लिकिन आप मुझ है इसमें वो कर दिया और हफ्ते के हफ्ते हम आपका इसमें सिक्का करेंगे ठीक ना उसके बाद आपको फिर हम द्वारा पुच्छेंगे कि एक बार और चलो इसके अंदर दोस्चे को मैं आपको एक और बताना चाहूंगा आप वाइं चलो माताजी इतना इसके अंदर एक सबसे खास ध्यान यह रखना है दोस्तों कि भी यह अगनी करमा ऐसा ही किसी चीज के अंदर आपने नहीं करना कि यह किसी भी डॉक्टर की चिक्सक की देख र होनी में हमारा सेट अप है वाम यह करते हैं आपको अगर कोई दिक्कत आई तो आप यहां आ सकते हैं और यह देखिए पेशन्ट आपके